Stop. तो आज हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर न्यू लेटेस्ट मोड आ गया है गाइस, इंडियन ट्रक करके। तो देख सकते हो आप लोग टाटा का ट्रक यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, बहुत ही लंबा ट्रक बोल सकते हो आप इसको, बहुत ही बढ़िया टाटा का ट्रक यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, पीछे सिंबल भी है टाटा का, तो यहाँ पे देख सकते हो। और गाइस ये मोड एकदम न्यू लेटेस्ट अभी आया है, मीन्स मैंने अभी देखा है बहुत टाइम से, मीन्स आप लोग मोड देख सकते हो बहुत ही बढ़िया है। तो गाइज अभी तक हमारे इंस्टाग्राम को आपने फॉलो नहीं किया हुआ है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, वहां से आप डायरेक्टली फॉलो कर सकते हो। तो चलो देखते हैं, इस रिव्यू करते हैं इस मोड का कि कैसा है मोड गाइज। तो दिखने में तो बहुत ही लग्जरी ट्रक दिख रही है यहाँ पे, मीन्स बहुत ही बढ़िया, टायर एकदम चमक रहे हैं, बहुत, बहुत ही क्लासिक दिख रही है यहाँ पे हमको। और गाइज मोड की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप लोग डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो देखते हैं यहाँ पे मोड, चलो निकल चुके हैं हम लोग बाहर की साइड में। और पीछे की टेल लाइट देख सकते हो जो भी हो रही है फ्लैश, मीन्स बहुत ही भारी भरकम लाइट है। और भाई निकलने दो, और हम लोग निकल चुके हैं बाहर। और गाइस ट्रक बहुत ही भयंकर दिख रहा है, मीन्स बहुत ही डेंजरस दिख रहा है यहाँ पे हमको ट्रक। और इसकी स्पीड भी गाइस बहुत ही बढ़िया स्पीड है। और गाइस न्यू ट्रक बोल सकते हो आप लोग, मोड के अंदर न्यू ट्रक आया है, मीन्स इंडियन ट्रक बोल सकते हो, बहुत ही क्लासिक दिखने में इंडियन ट्रक। और गाइस इसका स्टेयरिंग बहुत ही ज़्यादा स्मूथनेस के साथ यहाँ पे हमको प्रोवाइड किया हुआ है, बहुत ही अमेजिंग लग रहा है यहाँ पे। तो चलो थोड़ा टंकी फुल करवा देते हैं ट्रक की हमारी, तो क्या आगे जाने में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो यहाँ पे पार्किंग करनी पड़ेगी और यहाँ पे हमने रोक दी है। और यूज़ मनी क्या हो रहा है भाई, भाई पूरा पैसा यूज़ हो जाएगा कहीं पे। कैंसल कहाँ से करूँ अब, इतना ज़्यादा पेट्रोल हो जाएगा, मीन्स मैंने सोचा नहीं था। तो यहाँ पे हो रही है हमारी टंकी फुल एकदम, तो 885 का हो चुका है पूरा 15 लीटर। और यहाँ पे निकल चुके हैं आगे की साइड में, वो निकलने से पहले ही टक्कर मार दिए। तो भाई इसका स्टेयरिंग देख सकते हो आप लोग, पूरा टायर पूरा घूम गया है, बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल स्टेयरिंग है। और यहाँ पे थोड़ा रिवर्स लेनी ही पड़ेगी, तो रिवर्स के अलावा अब कोई चांस नहीं है। और चलो निकल चुके। और यहाँ पे आप लोग बहुत ही भारी स्टीयरिंग है इसका। और यहाँ पे बाहर निकल चुके और अब देखते हैं इसकी स्पीड वगैरह, थोड़ा मेंट चेक कर लेते हैं स्पीड एक्चुअली में क्या स्पीड रहेगी। और यहाँ पे दो ट्रकों के बसों के बीच में से निकालनी बहुत ही हार्ड हो जाता है, लेकिन निकल चुकी है। और यहाँ पे स्पीड टेस्टिंग का टाइम आ चुका है। तो गाइज इंटीरियर भी आप लोग देख सकते हो बहुत ही क्लासिक होने वाला है इसका इंटीरियर भी। तो आप लोग देख सकते हो इंटीरियर इसका बहुत ही बढ़िया इंटीरियर। और यहाँ पे डीपर, और गाइस चलो बात करते हैं वन टू थ्री नंबर ऊपर के आपको दिख रहे होंगे। तो वन का मीन्स गाइस जो स्लाइड के जो कांच, जो विंडो है वो ओपन हो रहे हैं। देख तो ओपन और क्लोज दोनों के दोनों हो रहे हैं। और सेकंड नंबर से यूज होने वाला है सेकंड नंबर, तो वो सेकंड नंबर की बात करें तो एक बार थोड़ा लेवल पे आ जाए हम लोग। और चलो सेकंड नंबर यूज़ कर लेते हैं। और चलो सेकंड नंबर तो गाइज आप लोग देख सकते हो जस्ट डोर ओपन हो चुका है, वो भी ड्राइवर सीट का, और कोई भी डोर नहीं, मीन्स वही एक डोर ओपन हो रहा है यहाँ पे सेकंड नंबर की वजह से। और थर्ड नंबर की गाइस तो थर्ड नंबर तो पूरा ऊपर जो लोड किया हुआ है वो ही नीचे आ जाता है। चलो देखते हैं कुछ होता है। भाई लोग है इनविजिबल है, नहीं है विजिबल, तो इसका कोई इफेक्ट नहीं है हमारी ड्राइविंग के ऊपर। जो नॉर्मली चला रहे हैं हम लोग वैसे की वैसी फील आ रहा है, बट आगे कुछ दिखेगा नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो हम लोग बहुत ही स्पीड में आगे पहुंच चुके हैं। तो चलो एक बार स्पीड टेस्ट कर ले गाइज, जो ट्रक की क्या माहौल है, क्या स्पीड है, तो क्या देता है इसका एवरेज वगैरह स्पीड। तो यहाँ पे देख सकते हो स्पीड हमने पूरी पकड़ ली है, 127 तो नॉर्मली पहुँच गए। और स्ट्रेट एकदम स्ट्रेट रोड आए तो फिर गेम में और क्लासिक लगे हैं। और यहाँ पे 130 बहुत ही बढ़िया स्पीड, जो रियल लाइफ तो नहीं, रियल लाइफ के ओ my God पूरी गाड़ी एक साइड से ऊपर भी हो सकती है, इतना कंफर्टेबल है। तो चलो देख लेते हैं, ढलान के ऊपर स्ट्रेट रोड आ चुका है और डीपर मारते मारते फुल स्पीड में जाना पड़ेगा। तो फिर देख लीजिए आप स्पीड 123 130 तो नॉर्मली चलती ही है, और बहुत ही बढ़िया स्पीड यहाँ पे इन लोगों ने हमको दे दी है और बहुत ही स्पीड जा रही है गाइज। और देख सकते हो ट्रक मुझे बहुत पसंद आया गाइज। और आपको, आपको कैसा लगा तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ट्रक का एक्चुअली में मोड आपको कैसे पसंद आया या फिर नहीं आया, क्योंकि गाइज मोड बहुत ही बढ़िया है यहाँ पे, बट बहुत ही बढ़िया इंडियन, रियल इंडियन बोल सकते हो आप लोग, इंडियन की जो ट्रक होती है वैसा इसका लुक दिया हुआ है, बहुत ही बढ़िया। मुझे बहुत रियल लग रहा है यहाँ पे, अपने देश पे बहुत प्राउड फील होता है टाटा ट्रक पे यहाँ पे। तो चलो गाइज मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नया मोड लेकर आने वाले इस अगली बार के वीडियो के अंदर। और अभी तक हमारे चैनल पे आप न्यू हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना, और इंस्टाग्राम को फॉलो करना ना भूले। तो चलो बाय गाइज, मिलते हैं अगले वीडियो में।